सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे Central Bank of India के दवारा अपने Quarter 1 के जो आंकड़े हैं वो 17 तारिक को यानि आज की दिन पॉब्लिश कर दिये गए हैं तो चलिए फटाफट से देखते भी Central Bank के जो Quarter 1 के आंकड़े आए हैं वो कैसे आए हैं तो यहां पर आप लोग देखो और यहां पर आपको previous year ended results देखने को मिल रही हैं अगर बात के total income की है total revenue की तो यहां पर आप लोग देखो जो अपकी बार हमें देखने को मिला है तक्रीबन 8183 क्रोड 92 लाग का जब की previous quarter में क्या था 8000 तक्रीबन 8567 क्रोड 45 लाग का यानि की previous quarter से अपकी बार जो revenue है वो वहीं अगर previous year के same quarter से compare करके देखें तो वहां से हमें इसके revenue में इसके income में एक अच्छे खासी jump देखने को मिली है अगर बात करें इसके expenditure को लेकर यानि कि जो total खर्चे हमें देखने को मिले अब की बार वो यहां पर आपको 6340 क्रोड 4 लाग के जबकि previous में क्या थी 6469 क्रो तो यहां पर आप लोग देखोगे यह बहुत अच्छा खासा बड़त देखने को मिलते नजर आएगी तो यहां पर आप लोग देखोगे जो net profit बचा है for the period तो यहां पर तकरीबन लगभग आप लोग देखोगे 418 क्रोड 43 लाग का जबकि previous में क्या था 570 क्रोड का तो previous से आप लोग देखोगे profit में डिकलाइन जुरूर है लेकिन आप लोग देखो प्रोविजिन कम होने उसकी वजाशे profit थोड़ा बचा है इसे compare करें तो वहां से profit में 100% की growth हमें देखने को मिली यानि कि यहां पर आप लोग देखोगे जो NPA हमें देखने को मिल रही है वो क्या है तो यहां पर आप लोग देख सकते हो भी जो net NPA हमें अब की बार देखने को मिले तकरीबन वो है 377 क्रोड 75 लाग की जबकि previous में क्या थे 3591 क्रोड की तो previous से आप लोग देखोगे इसके NPA में बढ़ता है तो यह एक नए इडियो संगे तब यह इसके result साथे नजर आया है company ने कोई dividend वगर अनॉंसमेंट किया नहीं है I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी आप लोग दे पर यानी previous year के same quarter से compare करें तो वहां से result अच्छे देखने को मिले है I hope आपको जो भी इस year को लेकर doubt थे हो सारे clear होगा फिर भी कुछ भी पूचना हो comment में पूच सकते हो channel को subscribe नहीं के तो subscribe होना मत भूलना and thank you for watching the video